Question number 28. We know that during vacation period many people love to go out of the city and gain some experience about historical and scientific values. करा कि हम लोग जानते हैं कि वेकेशन पीरियड के दौरान बहुत सारे लोग सिटी के बाहर जाना पसंद करते हैं और कुछ हिस्टोरिकल और साइंटिफिक वैल्यू के बारे में एक्सपीरियंस गेन करना चाहते हैं। इसके बाद बोल रहा है कीपिंग इन व्यूज, इसी को ध्यान में रखते हुए Mister Ramlal decided to go somewhere out of the country and chosen the country USA. करा इसी को ध्यान में रखते हुए मिस्टर रामलाल भी डिसाइड किया कि वह कंट्री के बाहर जाएगा और वह कंट्री चूज किया USA। In the series of sight seeing he has first chosen the palace sky tower of the Mexico City. करा कि in the series of sight seeing, इसका मतलब हुआ कि वह बहुत सारे साइट का मतलब एक नाम लिख लिया, मतलब उसको कहाँ कहाँ जाना है, और वह सबसे पहले चूज किया मैक्सिको टावर की, ये मैक्सिको सिटी के स्काई टावर को सबसे पहले यहीं उसको जाना है। इसके बाद देखिए करा then he decided to stand on a building and wanted to see the sky tower. इसके बाद वह डिसाइड करता है कि वह एक बिल्डिंग पे खड़ा होगा और वहां से स्काई टावर को देखेगा। अब देखिए यहीं से इसके बाद से क्वेश्चन शुरू होगा। यहाँ ऊपर जितना भी आप देख रहे हैं तो वो सारा एक स्टोरी था मिस्टर रामलाल के बारे में। इसके बाद देखिए Mister Ramlal whose height is 2.3 metre stood on the top of a building and started to look at the top of a sky tower. करा कि मिस्टर रामलाल जिसका हाइट दे रखा 2.3 मीटर, वह बिल्डिंग के टॉप पे खड़ा हो जाता है और स्काई टावर के टॉप को देखता है। तो सबसे पहले एक बिल्डिंग बनाइए और एक स्काई टावर बनाइए। जैसे यहाँ पे देखिए मान लेते हैं ये एक ए बी एक बिल्डिंग है और इसके टॉप पे रामलाल खड़ा है और एक इधर टावर बना लीजिए, ये मान लीजिए सी डी एक टावर है और नीचे ग्राउंड हो जाएगा। और यहाँ पे बोला था कि ये बिल्डिंग पे मिस्टर रामलाल खड़ा है, तो यहाँ पे मान लीजिए ये मिस्टर रामलाल है, यहाँ पे ई नाम दे दीजिए, तो यहाँ पे जो ए ई है वो मिस्टर रामलाल है जो कि बिल्डिंग के टॉप पे ए पे ये खड़ा है। इसके बाद देखिए करा the horizontal distance between sky tower and the building is 120 metre. करा हॉरिजॉन्टल डिस्टेंस स्काई टावर और बिल्डिंग के बीच का जो है 120 मीटर है। तो ये देखिए ये है स्काई टावर और ये है बिल्डिंग, इस दोनों के बीच का जो हॉरिजॉन्टल डिस्टेंस ये वाला है और ये डिस्टेंस दे रखा है 120 मीटर। इसके बाद देखिए करा the angle of elevation of the top and angle of depression of the bottom of the sky tower are 60 and 30 degree respectively.
करा स्काई टावर के टॉप का जो एंगल ऑफ एलिवेशन है वो है 60 डिग्री और स्काई टावर के बॉटम का जो एंगल ऑफ डिप्रेशन है वो है 30 डिग्री। तो जैसे देखिए यहाँ पे मिस्टर रामलाल खड़ा है तो इसका आई जो होगा वो इस ई पॉइंट पे होगा और यहाँ से टावर के टॉप को देखेगा तो एक ये बन जाएगा लाइन ऑफ साइट। और फिर यहाँ से ही टावर के बॉटम को देख रहा है तो टावर के बॉटम को देखेगा तो ये एक लाइन ऑफ साइट हो जाएगा और बीच में एक ही हॉरिजॉन्टल लाइन हो जाएगा। तो ये जो ऊपर वाला एंगल होगा ये हो जाएगा एंगल ऑफ एलिवेशन और ये जो नीचे वाला एंगल होगा ये हो जाएगा एंगल ऑफ डिप्रेशन। क्योंकि एंगल ऑफ डिप्रेशन कब बनता है, जब आप ऊपर से कोई चीज़ को नीचे देखते हैं, और अगर कोई व्यक्ति कोई चीज़ को आप ऊपर की ओर देखिएगा तो यहाँ पे बनेगा एंगल ऑफ एलिवेशन। तो एंगल ऑफ एलिवेशन दे रखा था 60, तो ये हो जाएगा 60 डिग्री, और एंगल ऑफ डिप्रेशन दे रखा था 30, तो ये हो जाएगा 30 डिग्री। और इस पॉइंट का नाम ले लीजिए एफ। तो यहाँ पे पहले आप फिगर को एक बार ध्यान से समझ लीजिए, इसके बाद क्वेश्चन पे आते हैं। तो क्वेश्चन नंबर 1 देखिए, करा what is the height of the building excluding the height of mister Ramlal standing on it. करा के बिल्डिंग का हाइट बताइए और उसमें मिस्टर रामलाल का जो हाइट होना चाहिए वो इंक्लूड नहीं होना चाहिए, उसका हाइट एक्सक्लूड होना चाहिए। तो यहाँ पे फिगर में देखिए ये जो बिल्डिंग है ये ए बी ही बिल्डिंग है ना, सी डी जो था वो स्काई टावर था, तो यही ए बी का लेंथ आपको निकालना है। तो यहाँ पे फिगर में देखिए ये है 30 डिग्री, तो बाई अल्टरनेट से ये भी हो जाएगा 30 डिग्री। और यहाँ पे आप चलिए ट्रायंगल ई बी डी में या डी बी ई में, ये हो जाएगा थीटा, तो थीटा के सामने ये हो जाएगा पी और ये हो जाएगा बी, तो आपको लेना है टेन थीटा। तो यहाँ पे चलिए इन ट्रायंगल डी बी ई में, तो यहाँ से आपको ए बी निकालना है और ये वाला साइड दे रखा है, तो टेन थर्टी लगाइए, तो टेन थर्टी इक्वल टू हो जाएगा पी अपॉन बी। तो यहाँ पे देखिए थीटा के सामने पी, ये पूरा हो जाएगा बी ई और बी हो जाएगा बी डी, तो ये हो जाएगा B E upon B D. यहाँ पे वैल्यू पुट कर दीजिए तो टेन थर्टी का value one upon root three और बी ई का वैल्यू देखिए फिगर में, तो बी ई में दो पार्ट है, एक ए बी है और एक ए ई है, तो इसको आप लिखिएगा A B plus A E, तो यहाँ पे हो जाएगा A B plus A E, और ए ई का वैल्यू कितना है 2.3 है, तो यहाँ पे लिखिए 2.3, यानी ये दोनों पार्ट को आप ऐड करिएगा तो पूरा ये बी ई हो जाएगा और बी डी, बी डी का वैल्यू है 120, तो यहाँ पे पुट करिए 120। इसके बाद देखिए ये हो जाएगा वन अपॉन रूट थ्री का वैल्यू होता है one point seven three two, तो यहाँ पे पुट करिए इक्वल टू ये हो जाएगा A B plus two point three upon one hundred twenty. इसके बाद क्रॉस मल्टीप्लाई कर दीजिए तो वन हंड्रेड ट्वेंटी इंटू वन, तो ये तो हो जाएगा 120, और 1.732 को दोनों से मल्टीप्लाई करिए बारी बारी से, तो पहले इसको ए बी से मल्टीप्लाई करिए तो ये हो जाएगा one point seven three two A B plus उसके बाद 1.732 को 2.3 से मल्टीप्लाई करिए तो ये हो जाएगा 3.9836।
इसके बाद देखिए इसको इधर लाके माइनस करिए तो यह आ जाएगा one hundred twenty minus three point nine eight three six equal to one point seven three two A B, यहीं से होगा। तो इसको अरेंज करके लिखिए, इसको पहले लिख लेते हैं one point seven three two A B equal to हो जाएगा, यहाँ पे इसको माइनस करिए तो माइनस करिएगा तो ये आएगा one one six point zero one six four. अब यहाँ पे ए बी का वैल्यू निकाल लीजिए तो ए बी इक्वल टू हो जाएगा, ये जो मल्टीप्लाई में है इधर आके डिवाइड में हो जाएगा तो ये हो जाएगा one one six point zero one six four और डिवाइडेड बाई ये हो जाएगा वन पॉइंट सेवन थ्री टू। अब यहाँ पे डेसिमल हटाइए तो ऊपर में आ जाएगा तीन जीरो, क्योंकि डेसिमल के बाद तीन डिजिट है, और यहाँ से डेसिमल हटाइए तो नीचे में आ जाएगा चार जीरो, ये कटेगा तीन से तीन जीरो, और तो यहाँ पे देखिए ऊपर में बचेगा one one six zero one six four और नीचे में हो जाएगा इतना इंटू टेन, तो ये आ जाएगा वन सेवन थ्री टू जीरो, और जब इसको आप डिवाइड करिएगा तो ये आ जाएगा sixty six point nine eight. तो यहाँ से ऑप्शन देखिए, ऑप्शन हो जाएगा B. Question number second, find the height of the building including height of mister Ramlal. करा बिल्डिंग का हाइट बताइए जिसमें मिस्टर रामलाल का जो हाइट होना चाहिए वो इंक्लूड होना चाहिए। तो यहाँ पे देखिए बिल्डिंग है ए बी, इसका हाइट बताइए, जबकि यहाँ पे ये वाला जो मिस्टर रामलाल का जो हाइट है वो भी इंक्लूड होना चाहिए। मतलब आपसे मेरे रूप से ये पूछ रहा है बी ई, ये पूरा का लेंथ यही पूछ रहा है ना। जब बिल्डिंग के हाइट में ये रामलाल का हाइट ए ई को इंक्लूड कर दीजिएगा तो ये पूरा क्या हो जाएगा, पूरा बन जाएगा बी ई। तो आपको यहाँ पे निकालना बी ई, तो ये हो जाएगा बी ई इक्वल टू भाट। यहाँ पे देखिए जब ये थर्टी है तो बाय अल्टरनेट से ये भी हो जाएगा थर्टी डिग्री। और यहाँ पे चलिए ट्रायंगल डी बी ई में, ट्रायंगल डी बी ई, तो यहाँ पे देखिए ये वाला साइड आपको निकालना है, ये वाला साइड दे रखा है और यहाँ पे है थीटा, तो थीटा के सामने ये हो जाएगा पी और ये हो जाएगा बी, तो पी और बी का रिलेशन टेन में आएगा, तो आपको लेना होगा टेन थर्टी, तो टेन थर्टी इक्वल टू हो जाएगा B E upon B D, तो यहाँ पे हो जाएगा B E upon B D. Tan thirty का वैल्यू पुट करिए तो ये आ जाएगा one upon under root three, और यहाँ पे देखिए बी ई, तो बी ई तो आपको निकालना ही है, तो यहाँ पे बी ई रहने दीजिए और बी डी का वैल्यू है वन हंड्रेड ट्वेंटी, तो यहाँ पे आ जाएगा वन हंड्रेड ट्वेंटी, तो ये हो जाएगा one upon under root three और बी के जगह बी रहेगा, और इसको वन हंड्रेड ट्वेंटी को थ्री के टर्म में कैसे लिखिएगा, इसको आप लिखिएगा फोर्टी इंटू थ्री और रूट थ्री से थ्री को काटिए रूट थ्री बार में। अब यहाँ पे क्रॉस मल्टीप्लाई करिए तो ये हो जाएगा B E equal to forty under root three metre. तो यहाँ पे देखिए ऑप्शन हो जाएगा C. Question number three, what is the length of the line of sight of mister Ramlal to the base of the sky tower. यहाँ पे लेंथ पूछा है लाइन ऑफ साइट का, जब मिस्टर रामलाल स्काई टावर के बेस को देख रहा है। तो यहाँ पे देखिए मिस्टर रामलाल यहीं पे है ना, इसके बेस को यहाँ पे देख रहा है, तो ये वाला हो जाएगा line of sight D E, इसी का लेंथ आपसे पूछा है डी ई का। तो यहाँ पे देखिए ये है थर्टी, तो बाय अल्टरनेट से ये भी हो जाएगा थर्टी। अब ये वाला साइड दे रखा है, इस साइड आपको निकालना है। तो यहाँ पे देखिए थीटा के सामने ये हो जाएगा पी और ये हो जाएगा बी, और यहाँ पे तो नाइन्टी बनेगा, तो नाइन्टी के सामने ये हो जाएगा एच। अब बताइए बी और एच का रिलेशन यहाँ पे लगेगा, तो बी और एच का रिलेशन किस में होता है, कॉस में, तो आपको यहाँ पे लेना होगा कॉस थर्टी। तो चलिए ट्रायंगल डी बी ई में, इन ट्रायंगल डी बी ई, यहाँ पे कॉस क्यों ले रहे हैं आपको पता चल रहा है, क्योंकि थीटा के सामने ये हो जाएगा पी और ये है बी, ये नाइन्टी के सामने एच हो जाएगा, और यहाँ पे बी का वैल्यू दे रखा है और एच आपको निकालना है, तो बी और एच का रिलेशन किस में होता है, कॉस में होता है। तो यहाँ पे लगाइए कॉस थर्टी, तो कॉस थर्टी होता है बी अपॉन एच, और यहाँ पे देखिए बेस हो जाएगा बी डी, तो ये हो गया बी डी, और हाइपोटेनस हो जाएगा डी ई, तो यहाँ पे हो जाएगा डी ई। कॉस थर्टी का वैल्यू पुट करिए तो ये हो जाएगा रूट थ्री बाई टू, और बी डी, बी डी का वैल्यू दे रखा वन हंड्रेड ट्वेंटी, तो यहाँ पे आ जाएगा वन हंड्रेड ट्वेंटी, और डी ई तो आपको निकालना ही है, तो ये हो जाएगा रूट थ्री बाई टू, और वन हंड्रेड ट्वेंटी को आप लिखिए थ्री के टर्म में, तो forty into three upon D E. यहाँ पे देखिए रूट थ्री से थ्री कटेगा रूट थ्री बार में, अब यहाँ पे क्रॉस मल्टीप्लाई करिए तो टू इंटू फोर्टी एट्टी और eighty into root three eighty root three, तो यहाँ पे आ जाएगा D E equal to eighty under root three. तो यहाँ पे देखिए ऑप्शन हो जाएगा B. Question number four, find the distance from the eye of Mister Ramlal to the top of the sky tower along the line of sight. करा कि डिस्टेंस फाइंड करिए मिस्टर रामलाल के आई से स्काई टावर के टॉप का। तो यहाँ पे देखिए मिस्टर रामलाल यही है और इसका आई यहाँ पे है और टावर का टॉप यहाँ पे है, तो बोला कि मिस्टर रामलाल के आई से टावर के टॉप का ये जो डिस्टेंस है ये फाइंड करिए, और यही ना लाइन ऑफ साइट है, तो इसी के अलोंग ये डिस्टेंस आपको फाइंड आउट करना है। That means यहाँ पे आपको निकालना है ई सी। तो यहाँ पे देखिए ई सी कौन ट्रायंगल में आएगा, इस ट्रायंगल में आएगा, तो आपको इसी ट्रायंगल में चलना है। यहाँ पे देखिए नीचे वाला डिस्टेंस है वन हंड्रेड ट्वेंटी, तो ये वाला भी हो जाएगा वन हंड्रेड ट्वेंटी। तो ये यहाँ पे थीटा के सामने ये हो जाएगा पी और ये हो जाएगा बी, और यहाँ पे नाइन्टी के सामने ये हो जाएगा एच। तो बी का वैल्यू दे रखा है और एच का वैल्यू आपको निकालना है, तो बी और एच का रिलेशन किस में होता है, कॉस में होता है, तो यहाँ पे आपको लेना होगा कॉस सिक्सटी। तो यहाँ पे चलिए इन ट्रायंगल ई एफ सी, तो ई एफ सी में आप चलिएगा तो कॉस सिक्सटी यहाँ पे लीजिए, तो कॉस सिक्सटी इक्वल टू हो जाएगा, कॉस थीटा होता है बी अपॉन एच, और यहाँ पे देखिए बेस है वो है ई एफ, तो यहाँ पे पुट हो जाएगा ई एफ, और जो हाइपोटेनस है वो है ई सी, तो यहाँ पे आ जाएगा ई सी। कॉस सिक्सटी का वैल्यू पुट करिए तो ये हो जाएगा वन बाई टू, और यहाँ पे ई एफ, तो ई एफ का वैल्यू है वन हंड्रेड ट्वेंटी, तो यहाँ पे आ जाएगा वन हंड्रेड ट्वेंटी, और ई सी तो आपको निकालना है, तो ई सी की जगह ई सी रहेगा। यहाँ पे क्रॉस मल्टीप्लाई करिए तो क्रॉस मल्टीप्लाई करिएगा तो ई सी इक्वल टू हो जाएगा two into one hundred twenty, तो ये आ जाएगा टू हंड्रेड फोर्टी मीटर। तो यहाँ पे देखिए option D.
Question number five, find the height of the sky tower. Sky tower का हाइट फाइंड आउट करिए। तो यहाँ पे देखिए स्काई टावर है सी डी, तो सी डी का आपको हाइट फाइंड करना है। यहाँ पे हो जाएगा सी डी इक्वल टू भाट। यहाँ पे देखिए ये है 120, तो ये भी हो जाएगा 120। और आप याद करिए क्वेश्चन नंबर सेकंड में आप ये बिल्डिंग का जो हाइट ये बिल्डिंग नहीं, ये पूरा बीई का जो लेंथ निकाले थे, ये निकाले थे फोर्टी रूट थ्री, ये वाला पूरा डिस्टेंस था, ये था फोर्टी रूट थ्री। तो जब ये फोर्टी रूट थ्री है तो ये भी हो जाएगा फोर्टी रूट थ्री। अब यहाँ पे आप सी एफ का लेंथ निकाल लीजिए और फिर दोनों को ऐड कर दीजिए तो पूरा ये सी डी का लेंथ निकल जाएगा। तो यहाँ पे चलिए इस ट्रायंगल में, इस ट्रायंगल से सी एफ का लेंथ निकाल लेते हैं। तो यहाँ पे हो जाएगा in triangle E F C. तो जब आप चलिएगा ई एफ सी में तो यहाँ पे एंगल है सिक्सटी, तो यहाँ पे लगाइए टेन सिक्सटी, क्योंकि यहाँ पे थीटा के सामने ये हो जाएगा पी और ये हो जाएगा बी, और पी और बी का रिलेशन टेन में आता है, तो यहाँ पे आएगा टेन सिक्सटी। तो टेन सिक्सटी इक्वल टू हो जाएगा C F upon E F, तो यहाँ पे हो जाएगा C F upon E F. Tan sixty का वैल्यू अंडर रूट थ्री और सी एफ तो आपको निकालना है, तो सी एफ के जगह सी एफ और ई एफ का वैल्यू वन हंड्रेड ट्वेंटी, तो यहाँ पे आ जाएगा वन हंड्रेड ट्वेंटी। इसके बाद क्रॉस मल्टीप्लाई करिए तो ये आ जाएगा C F equal to one hundred twenty under root three metre. तो ये आ गया सी एफ का लेंथ। अब यहाँ पर देखिए ये वाला लेंथ आ गया one hundred twenty under root three, और आपको चाहिए पूरा सी डी, तो ये दोनों को ऐड करिए, तो ये दोनों को ऐड करिएगा तो ये आएगा one hundred twenty root three और प्लस फोर्टी रूट थ्री, तो ये आ जाएगा one hundred sixty under root three, तो ये आ जाएगा option D. Question number twenty nine, a helicopter lift up one thousand feet over an island and spots a swimmer that need to be rescue. करा कि एक हेलीकॉप्टर है जो वन थाउजेंड फीट ऊपर है आइलैंड के, और वहां से एक वो स्विमर को स्पॉट करता, मतलब देखता है जिसको रेस्क्यू करना है। जैसे मान लीजिए, जैसे ये मान लेते हैं ये आइलैंड है और इससे वन थाउजेंड फीट ऊपर इस तरीके से मान लीजिए यहाँ पे कोई हेलीकॉप्टर है, मान लेते हैं ये पॉइंट ए है और ये पॉइंट बी है, तो ए पॉइंट पे आइलैंड है और बी पॉइंट पे हेलीकॉप्टर है, और बोला कि यहाँ से ये एक स्विमर को देखा जिसको रेस्क्यू करना है, तो मान लीजिए स्विमर है यहाँ पे सी पॉइंट पे, तो ये हेलीकॉप्टर है जो यहाँ पे स्विमर को देखा जिसको रेस्क्यू करना है। इसके बाद देखिए, इसके बाद बोल रहा है कि using a distant landmark the helicopter pilot determine the angle of depression. करा कि एक डिस्टेंट लैंडमार्क को यूज करके हेलीकॉप्टर का जो पायलट है वो एंगल ऑफ डिप्रेशन को डिटरमाइन करता है। तो जैसे देखिए यहाँ पे हेलीकॉप्टर है तो इसी में पायलट होगा, और ये स्विमर को देखा जिसको रेस्क्यू करना है, तो यहाँ से जब इसको ये देखेगा तो ये जो लाइन होगा ये हो जाएगा लाइन ऑफ साइट, और यहाँ से अगर हेलीकॉप्टर का पायलट सामने देखता है तो ये क्या हॉरिजॉन्टल लाइन बनेगा इस तरीके से।
और यहाँ पे जो एंगल बनेगा थीटा, यही हो जाएगा एंगल ऑफ डिप्रेशन। तो इस तरीके से हेलीकॉप्टर का जो पायलट है वो एंगल ऑफ डिप्रेशन को डिटरमाइन करता है और नीचे जो हो जाएगा वाटर का सरफेस हो जाएगा। तो क्वेश्चन नंबर वन देखिए, करा as the angle of depression increases what will be the effect. करा कि जब एंगल ऑफ डिप्रेशन इंक्रीज होगा तो it means बढ़ेगा, तो इफेक्ट क्या होगा। तो यहाँ पे सबसे पहले आप एक बात समझ लीजिए, जैसे मान लीजिए ए बी एक वर्टिकल टावर है, तो जब ये वर्टिकल टावर है तो ये सीधा खड़ा रहेगा 90 डिग्री पे, और एक पॉइंट सी यहाँ पे है तो ये एंगल बना रहा है 60 डिग्री इसके साथ, एक पॉइंट डी है इससे थोड़ा और दूर, ये बना रहा है एंगल 40 डिग्री, और एक पॉइंट ई है जो इससे और दूर है, ये बना रहा है 30 डिग्री। तो यहाँ पे आप देख रहे हैं कि अगर कोई पॉइंट टावर से जैसे जैसे दूर जा रहा है तो एंगल का वैल्यू है वो कमते जा रहा है, और जैसे जैसे आप टावर के नज़दीक आइएगा तो एंगल का वैल्यू बढ़ते जाएगा। तो आपको सिर्फ यही याद रखना है कि अगर टावर से कोई पॉइंट जितना दूर जाएगा तो एंगल का वैल्यू घटते चला जाएगा, और अगर आप टावर के नज़दीक आइएगा तो एंगल का वैल्यू बढ़ते चला जाएगा। जैसे यहाँ पे आपको पता ना ये 90 है और इस साइड अगर यहाँ पे आप एक एंगल बनाते हैं तो ये जो एंगल होगा 60 से बड़ा ही रहेगा, चाहे जितना रहे वो हमको पता नहीं, लेकिन 60 से बड़ा रहेगा। तो आपको याद रखना है कि टावर के नज़दीक आइएगा तो एंगल का वैल्यू बढ़ेगा और टावर से दूर जाइएगा तो एंगल का वैल्यू घटेगा। और जहाँ तक एंगल ऑफ डिप्रेशन की बात है तो यहाँ पे देखिए, जैसे मान लेते हैं ये एक वर्टिकल टावर है और आपको पता है कि एंगल ऑफ डिप्रेशन और एलिवेशन दोनों तो आपस में इक्वल होता है। जैसे मान लीजिए ये एंगल है 30 डिग्री, तो यहाँ पे अगर डिप्रेशन बनाइएगा तो ये एक हॉरिजॉन्टल लाइन हो जाएगा और ये वाला भी एंगल हो जाएगा 30 डिग्री। तो एलिवेशन और डिप्रेशन दोनों आपस में क्या होता है, इक्वल होता है। तो जितना डिग्री होगा एलिवेशन उतना ही डिग्री होगा डिप्रेशन। और अगर एंगल ऑफ एलिवेशन का वैल्यू घट रहा है तो डिप्रेशन का ही वैल्यू घटेगा, और अगर एलिवेशन का वैल्यू बढ़ेगा तो डिप्रेशन का ही वैल्यू बढ़ेगा। ये चीज़ आपको ध्यान रखना है। जैसे यहाँ पे देखिए, अगर इसको हम एक हॉरिजॉन्टल लाइन से मिला देते हैं तो ये है 30 डिग्री, तो ये वाला हो जाएगा 30 डिग्री। अब ये है 40 डिग्री, तो ये भी हो जाएगा 40 डिग्री। अब देखिए यहाँ पे एंगल ऑफ एलिवेशन बढ़ गया तो इसका डिप्रेशन भी बढ़ गया। अब ये है 60 डिग्री, यहाँ पे ये लाइन ऑफ साइट को ध्यान से देखिएगा, ये है 60 डिग्री इस लाइन के साथ, तो यहाँ पे डिप्रेशन बनेगा ये भी इस लाइन के साथ, ये भी पूरा हो जाएगा 60 डिग्री। तो आप देख रहे हैं कि जब एलिवेशन, एंगल ऑफ एलिवेशन बढ़ रहा है तो इसका एंगल ऑफ डिप्रेशन भी बढ़ रहा है। तो यहाँ पे देखिए क्वेश्चन बोला था कि जो एंगल ऑफ डिप्रेशन है वो बढ़ रहा है, ये जो एंगल ऑफ डिप्रेशन है वो इंक्रीज हो रहा है, मतलब एंगल ऑफ डिप्रेशन इंक्रीज हो रहा है, मतलब ये भी एंगल इंक्रीज होगा तभी ना ये भी इंक्रीज होगा। ये भी आपको समझाएं तो यहाँ से बारी बारी से आप ऑप्शन से चेक करिए। जैसे पहले ऑप्शन डी को लीजिए, करा the swimmer gets further from the island, अगर स्विमर आइलैंड से और दूर जाएगा तब एंगल क्या बढ़ेगा। तो यहाँ पे देखिए स्विमर यहाँ पे है और ये और इधर जाएगा, तो जब और इधर जाएगा तो ये वाला एंगल का वैल्यू क्या होगा, घटते चला जाएगा ना। अभी आपको बताएं कि जैसे जैसे आप वर्टिकल लाइन से दूर जाइएगा तो एंगल का वैल्यू घटते चला जाएगा। तो जब ये वाला एंगल घटेगा तो ये वाला भी एंगल घटेगा, और जबकि यहाँ पे बोला था कि एंगल ऑफ डिप्रेशन बढ़ रहा है तो ऑप्शन डी तो रॉन्ग हो जाएगा।
ऑप्शन सी देखिए, कह रहा the swimmer gets closer to the island. अगर स्विमर आइलैंड के नज़दीक आएगा तो जब ये आइलैंड के नज़दीक आएगा तो ये वाला एंगल का वैल्यू क्या होगा, बढ़ते चला जाएगा। जैसे जैसे आप ये वर्टिकल लाइन के नज़दीक आएगा तो एंगल बढ़ते चला जाएगा। तो जब ये एंगल बढ़ेगा तो ये एंगल ऑफ डिप्रेशन भी बढ़ेगा। और यहाँ पे वही चीज़ बोला था कि डिप्रेशन इंक्रीज हो रहा, तो ये ऑप्शन सही हो जाएगा। इसके बाद देखिए ऑप्शन बी, कर the helicopter gets closer to the island. अगर हेलीकॉप्टर आइलैंड के और नज़दीक आ जाए, जैसे यहाँ पे अभी हेलीकॉप्टर है 1000 मीटर ऊपर और ये और नज़दीक आ जाए, तो यहाँ पे देखिए जैसे ये है बी, ये है ए और यहाँ पे है सी, और ये वाला टोटल डिस्टेंस दे रखा 1000 मीटर। और हेलीकॉप्टर अभी है बी पॉइंट पे, मान लीजिए आइलैंड और ये है यहाँ पे आइलैंड है और हेलीकॉप्टर और आइलैंड के नज़दीक आ जाता है, तो जब नज़दीक आएगा तो मान लीजिए ये यहाँ पे आ गया। अब यहाँ से इस स्विमर को देखेगा तो अब बताइए ये वाला एंगल यहाँ से देख रहा था तो, और ये वाला एंगल यहाँ पे बताइए कि ये जो एंगल होगा ये बड़ा होगा या फिर छोटा होगा इससे, तो यहाँ पे तो बड़ा 90, ये तो आपको पता है। तो जैसे जैसे आप यहाँ से नज़दीक आइएगा तो ये एंगल का वैल्यू बढ़ते चला जाएगा ना, और इससे दूर जाएगा तो एंगल का वैल्यू घटते चला जाएगा। ये तो अभी आपको समझाएं। और ऐसे भी आप देखिए कि यहाँ पे 90 डिग्री बढ़ा, तो जैसे जैसे इधर आइएगा तो एंगल वह बढ़ते जाएगा बढ़ते जाएगा, और यहाँ पे आके 90 डिग्री बन जाएगा, यानी ये वाला एंगल बढ़ जाएगा। जैसे जैसे आप इस लाइन के नज़दीक आइएगा तो ये वाला जो एंगल होगा ये बढ़ते चला जाएगा। अगर आप इस पॉइंट पे आ जाइएगा तो ये वाला एंगल और बड़ा हो जाएगा। अब बताइए अगर कोई ट्रायंगल है और इसमें एक एंगल बढ़ा है 90 डिग्री, और अगर इस एंगल का वैल्यू बढ़ रहा है तो इस एंगल का वैल्यू क्या होगा, घटेगा। जैसे मान लीजिए अगर इस एंगल का वैल्यू है 70 डिग्री तो इस एंगल का वैल्यू 20 डिग्री। हमेशा अगर इस एंगल का वैल्यू बढ़ेगा तो इस एंगल का वैल्यू घटेगा। आप कोई भी एंगल लेके चेक कर सकते हैं। जैसे यहाँ पे है 90 और इस एंगल का वैल्यू है 50 तो इस एंगल का वैल्यू हो जाएगा 40। मतलब इस एंगल का वैल्यू अगर बढ़ रहा है तो इस एंगल का वैल्यू घट रहा है। तो यहाँ पे अगर इस एंगल का वैल्यू बढ़ रहा है तो ये वाला जो एंगल यहाँ पे जो बनेगा इस एंगल का वैल्यू घटेगा, और जब इस एंगल का वैल्यू घटेगा तो यहाँ पे जो एंगल ऑफ डिप्रेशन बनेगा उस एंगल का भी वैल्यू घटेगा। यहाँ पे अभी सिखाया ना कि अगर ये एंगल का वैल्यू घटेगा तो ये भी घटेगा, और जबकि यहाँ पे बोला था कि डिप्रेशन इंक्रीज होना चाहिए तो ये तो यहाँ पे डिक्रीज हो रहा है, तो ये ऑप्शन गलत हो जाएगा। ऑप्शन ए देखिए, कह रहा the helicopter gets further from the island. अगर हेलीकॉप्टर आइलैंड से और दूर चला जाता है, जैसे यहाँ पे देखिए ये इस तरीके से था, यहाँ पे है बी, यहाँ पे है ए और यहाँ पे है सी, और ये है आइलैंड और इस पॉइंट पे हेलीकॉप्टर है। अभी ये है 1000 मीटर पे, और बोला कि हेलीकॉप्टर और दूर चला जाएगा, तो मान लीजिए ये यहाँ पे आ गया इस पॉइंट पे, और यहाँ से ये देखेगा इसको स्विमर को, तो जब ये इससे दूर चला गया तो यहाँ पे आप क्या करें कि 90 से आप दूर जा रहे हैं, तो जैसे जैसे आप दूर जाइएगा तो ये एंगल का वैल्यू घटते चला जाएगा। तो जब ये एंगल का वैल्यू घटेगा तो ये एंगल का वैल्यू क्या होगा, बढ़ेगा। जैसे अगर किसी ट्रायंगल में, जैसे मान लीजिए एक ट्रायंगल है ए बी सी और यहाँ पे है 90 डिग्री और इस एंगल का वैल्यू कम रहा है, जैसे मान लीजिए इस एंगल का वैल्यू है 10, तो इस एंगल का वैल्यू कितना हो जाएगा, इस एंगल का वैल्यू हो जाएगा 80। मतलब अगर ये एंगल घटेगा तो ये एंगल बढ़ेगा, और अगर ये एंगल मतलब ये एंगल बढ़ेगा तो ये एंगल घटेगा, याद रखिएगा। तो जब ये एंगल घट रहा है तो ये एंगल बढ़ेगा, और जब ये एंगल बढ़ रहा है तो यहाँ पे जो एंगल ऑफ डिप्रेशन होगा ये भी इंक्रीज होगा। तो यहाँ पे ये भी ऑप्शन सही हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पे बोला था डिप्रेशन इंक्रीज होना चाहिए और यहाँ पे भी इंक्रीज हो रहा है, तो ऑप्शन ए और ऑप्शन सी यहाँ पे दोनों सही होगा। Question number second, how does the swimmer's distance from the edge line changes at the angle of depression is halved from 60 to 30 degree. करा कि स्विमर का जो डिस्टेंस है वो एज लाइन से कितना चेंज होगा यदि जो एंगल ऑफ डिप्रेशन 60 डिग्री से 30 डिग्री हो जाता है। तो जैसे अभी स्विमर तो यहाँ पे है और एज लाइन यहाँ पे है, तो इसका डिस्टेंस हो जाएगा ए सी, अभी इसका डिस्टेंस है ए सी। और बोला कि अगर इसका एंगल ऑफ डिप्रेशन 60 से 30 हो जाता है, डेट मीन्स अभी इसका जो एंगल बढ़ा वो बढ़ा 60 डिग्री। अब जब ये एंगल 60 से 30 हो जाएगा तो इसका डिस्टेंस में कितना चेंज आएगा। तो जैसे देखिए अब ये 60 है, 60 से 30 होगा तो 30 कैसे बनेगा, यहाँ से एक लाइन इस तरीके से ड्रा होगा और यहाँ पे ये लाइन ऑफ साइट हो गया, ये हॉरिजॉन्टल लाइन हो गया, तो ये वाला जो एंगल होगा ये हो जाएगा 30 डिग्री। और अगर आप जैसे ये लाइन हम जो ड्रा किए, अगर आप ये लाइन इस तरीके से ड्रा करिएगा अंदर में, तो जब अंदर में ड्रा करिएगा तो ये हॉरिजॉन्टल लाइन, ये लाइन, इसके बीच जो एंगल बनेगा तो ये तो 60 से और बड़ा हो जाएगा ना। यहाँ पे बोला था कि 30 हो जाता है, मतलब 60 से कम हो जाता है तो कम जाएगा, तो इस तरीके से आपको एक लाइन ड्रा करना होगा तभी ना ये एंगल कमेगा। और अंदर कोई लाइन ड्रा करेगा तो, तो एंगल का वैल्यू और बढ़ जाएगा। और यहाँ पे पॉइंट ले लीजिए डी, तो यहाँ अब स्विमर आ गया डी पॉइंट पे, पहले था स्विमर डी सी पॉइंट पे, अब आ गया डी पॉइंट पे। अब स्विमर यहाँ पे है, तो जब स्विमर यहाँ पे है तो इसका इस लाइन से डिस्टेंस हो जाएगा ए डी, ये वाला डिस्टेंस। तो कह रहा है कि इसके डिस्टेंस में कितना चेंज आएगा, तो यहाँ पे देखिए ये है 60 डिग्री, तो ये भी हो जाएगा 60 डिग्री बाई अल्टरनेट से, और ये है 30 डिग्री, तो ये भी हो जाएगा 30 डिग्री बाई अल्टरनेट से। अब बारी बारी से दोनों ट्रायंगल में चलिए, एक और ट्रायंगल ए बी सी में जिसमें एंगल है 60 डिग्री, और एक और ट्रायंगल ए बी डी में जिसमें एंगल है 30 डिग्री। तो यहाँ से चलिए पहले ट्रायंगल ए बी सी में, तो ट्रायंगल ए बी सी में 60 डिग्री है और आपको ये वाला डिस्टेंस निकालना है, ये वाला दे रखा है, तो ये होगा थीटा के सामने पी और ये हो जाएगा बी, तो पी और बी का रिलेशन टेन में आएगा, तो यहाँ पे लगाइए टेन सिक्सटी, तो टेन सिक्सटी इक्वल टू हो जाएगा ए बी अपॉन ए सी, तो A B upon A C हो जाएगा। यहाँ पे टेन सिक्सटी का वैल्यू पुट करिए तो अंडर रूट थ्री और ए बी का वैल्यू है वन थाउजेंड, तो यहाँ पे आ जाएगा वन थाउजेंड और ए सी की जगह ए सी रहेगा, तो यहाँ से ए सी का वैल्यू निकाल लीजिए, तो ए सी इधर आ जाएगा, रूट थ्री इधर आ जाएगा, तो यहाँ पे हो जाएगा A C equal to one thousand upon under root three. तो ये वाला जो डिस्टेंस आ गया ये आ गया one thousand upon under root three. अब आप डिस्टेंस ए डी निकाल लीजिए ये वाला, तो ये पूरा बड़ा वाला ट्रायंगल में चलिए ए बी डी में जिसमें एंगल है थर्टी डिग्री, In triangle A B D. तो जब आप ए बी डी में चलेगा तो यहाँ पे टेन थर्टी लगाइए, तो टेन थर्टी लगाइएगा तो ये हो जाएगा A B upon A D, तो यहाँ पे हो जाएगा tan thirty equal to A B upon A D. अब देखिए टेन थर्टी का value one upon root three और ए बी, तो ए बी का वैल्यू है वन थाउजेंड, तो यहाँ पे आ जाएगा वन थाउजेंड और ए डी आपको निकालना है तो ए डी की जगह ए डी रहेगा। यहाँ पे क्रॉस मल्टीप्लाई करिए तो ये ए डी का वैल्यू आ जाएगा one thousand under root three, तो ये पूरा आ गया one thousand under root three. अब इसको बारी बारी ऑप्शन से चेक करिए। ऑप्शन ए में दे रखा था the swimmer's distance decreases to less than a quarter of his starting distance. करा स्विमर का जो डिस्टेंस है वो डिक्रीज हो जाता है उसके स्टार्टिंग डिस्टेंस के वन क्वार्टर से। तो यहाँ पे देखिए स्विमर का जो नया वाला डिस्टेंस ये है और इसका जो पहले वाला डिस्टेंस ये था, तो इसका नया वाला डिस्टेंस डिक्रीज कहाँ हुआ, ये तो और बढ़ गया है ना, ये तो और बढ़ गया, तो ऑप्शन ए गलत हो जाएगा। ऑप्शन बी, इसमें बोल रहा है the swimmer's distance from the island double. करा स्विमर का जो डिस्टेंस है वो इजलैंड से वो डबल है, मतलब पहले डिस्टेंस है इतना, अब ये डिस्टेंस है इतना, तो बोल रहा है कि ये वाला डिस्टेंस है जो इस डिस्टेंस का डबल है, तो इसमें आप दो से मल्टीप्लाई करके देखिए, अगर दो से मल्टीप्लाई करने पे इतना आ गया तो ये डबल है, अदरवाइज नहीं है। तो पहले डिस्टेंस था one thousand upon under root three, तो इसमें दो से मल्टीप्लाई करिए, तो जब दो से मल्टीप्लाई करिएगा तो ये हो जाएगा two thousand upon under root three, और जबकि यहाँ पे तो वन थाउजेंड रूट थ्री है, तो ये फिर ये डबल कहाँ है, तो ये भी ऑप्शन गलत हो जाएगा। ऑप्शन सी, इसमें बोल रहा है कि the swimmer's distance from the island increases three times. करा स्विमर का जो डिस्टेंस है वो इजलैंड से वो तीन गुना बढ़ जाता है, यानी पहले डिस्टेंस है इतना, ये वाला डिस्टेंस के बारे में बोल रहा है कि ये डिस्टेंस है जो इस डिस्टेंस का तीन गुना है, तो आप इसमें तीन से मल्टीप्लाई करके देखिए, अगर तीन से मल्टीप्लाई करने पे ये आ गया तो मतलब ये तीन गुना है। तो यहाँ पे देखिए ये था one thousand upon under root three, इसमें थ्री से मल्टीप्लाई करिए तो यहाँ पे रूट थ्री से थ्री कटेगा रूट थ्री बार में, तो ये आ जाएगा one thousand under root three. देखिए दोनों सेम चीज़ आया, मतलब ये तीन गुना है, तो ये ऑप्शन सी हो जाएगा। Question number three, for which angle of depression both the helicopter and swimmers will be at the same distance. करा कि कौन से एंगल ऑफ डिप्रेशन के लिए हेलीकॉप्टर और स्विमर दोनों का जो डिस्टेंस होना चाहिए वो सेम होना चाहिए। तो यहाँ पे देखिए हेलीकॉप्टर यहाँ है और स्विमर यहाँ है, और इसका डिस्टेंस हो जाएगा ये ए बी इजलैंड से और स्विमर का डिस्टेंस हो जाएगा ए सी। तो बोला था कि कौन से एंगल ऑफ डिप्रेशन के लिए ये दोनों जो डिस्टेंस होना चाहिए आपस में इक्वल होना चाहिए। तो यहाँ पे आप ऑप्शन से चेक कर लीजिए बारी बारी से, और ऐसे भी आपको पता है कि 45 डिग्री पे ये दोनों आपस में क्या होता है, इक्वल होता है। तो आप पहले 45 पे ही चेक करिए। जैसे मान लीजिए ये जो एंगल ऑफ डिप्रेशन है ये है 45 डिग्री, हम ऑप्शन बी से चल रहे हैं।
ऑप्शन बी से ये है 45 डिग्री। तो यहाँ पे मान लें डिप्रेशन है 45, तो यहाँ पे ये वाला भी एंगल हो जाएगा 45 डिग्री बाई अल्टरनेट एंगल से। अब यहाँ पे लगाइए टेन 45 इस ट्रायंगल में, तो यहाँ पे हो जाएगा tan 45 degree equal to A B upon A C. अब देखिए टेन 45 का वैल्यू 1 होता है और ए बी का वैल्यू है 1000 और यहाँ पे ए सी हो जाएगा। क्रॉस करके ए सी का वैल्यू निकालिए तो यहाँ पे ए सी का ही वैल्यू आ जाएगा 1000। तो यहाँ पे देखिए ए सी भी आ गया 1000 मीटर और ए बी तो पहले से ही था 1000 मीटर। ये देखिए दोनों का वैल्यू क्या आ गया, सेम आ गया, तो वो आया 45 डिग्री के एंगल पे, तो ये हो जाएगा option B. Question number 4, let the swimmer start out 1019 feet from the island. करा कि मान लीजिए कि अगर स्विमर जो स्टार्ट करता है स्विम करना इतना मीटर इजलैंड से, इतना मीटर दूर से, तो ये इजलैंड यहाँ पे है और मान लीजिए जो स्विमर का डिस्टेंस इजलैंड से वो है 1019 फीट, ये वाला जो डिस्टेंस है 1019 फीट है और इसी डिस्टेंस से स्विमर स्टार्ट करता है स्विम करना। करा if he swims half the half of the distance what is the angle of depression. करा कि अगर वो स्विमर है जो आधा डिस्टेंस को स्विम कर लेता है तो एंगल ऑफ डिप्रेशन क्या होगा। जैसे यहाँ से ये स्विम करना शुरू किया है तो इस तरीके से आएगा इधर और आधा डिस्टेंस कवर कर लिया, मतलब ये बीच में आ जाएगा। मान लीजिए ये पॉइंट डी है, तो जब ये आधा डिस्टेंस कवर कर लिया मतलब ये वाला डिस्टेंस कितना हो जाएगा one zero one nine by two, और ये भी हो जाएगा one zero one nine by two, क्योंकि आधा तो कवर कर ही लिए तो बचेगा आधा ही ना, तो इसका आधा कितना होगा, इसमें 2 से डिवाइड करिए तो ये आधा हो जाएगा। तो बोला था कि एंगल ऑफ डिप्रेशन क्या होगा, तब इस पॉइंट से देखिए एंगल ऑफ डिप्रेशन, तो यहाँ पे इसको ज्वाइन करिए, ये हो जाएगा लाइन ऑफ साइट, ये हॉरिजॉन्टल लाइन, और दोनों के बीच जो एंगल बनेगा यही होगा एंगल ऑफ डिप्रेशन। मान लीजिए ये एंगल है थीटा, तो जब ये एंगल थीटा तो ये भी एंगल हो जाएगा थीटा। तो यहाँ से निकालिए थीटा का वैल्यू, तो यहाँ पे चलिए इस ट्रायंगल में, ट्रायंगल ए बी डी में, इन ट्रायंगल ए बी डी, तो ए बी डी में चलेगा तो यहाँ पे थीटा है, थीटा के सामने ये हो जाएगा पी और ये हो जाएगा बी, तो यहाँ पे लगाना होगा टेन थीटा, तो ये हो जाएगा tan theta equal to A B upon B D. तो यहाँ पे हो जाएगा tan theta equal to A B का वैल्यू देखिए 1000 दे रखा है तो यहाँ पे आ गया 1000, और बी डी का वैल्यू दे रखा 1019 बाई टू, और यहाँ पे देखिए 2 ऊपर चला जाएगा तो ये हो जाएगा tan theta equal to 2 ऊपर जाएगा तो 1000 इंटू टू हो जाएगा, तो ये हो जाएगा 2000 अपॉन 1019। तो यहाँ पे हो जाएगा थीटा इक्वल टू, देखिए टेन को उधर भेजिए तो टेन उधर जाएगा तो ये हो जाता है टेन इनवर्स, इसको लिखते हैं इस तरीके से टेन पे पावर माइनस वन, इसको पढ़ा जाता है टेन इनवर्स। जब टेन इधर आएगा तो ये हो जाएगा टेन इनवर्स, और यहाँ पे पहले से था two thousand upon one zero one nine. देखिए इसका वैल्यू आपको निकालना है हायर क्लासेज में, ठीक है। तो यहाँ पे आप क्या करिए, कैलकुलेटर निकालिए मोबाइल का, उसमें यहाँ पे ये वैल्यू पुट करिए, यहाँ से आपका आ जाएगा 60 डिग्री।
तो यही हो जाएगा थीटा का value. Question number five, how would the angle of depression be affected if the helicopter left its initial position and moved vertically upward. कहता है कि हेलीकॉप्टर जो इनिशियल पोजीशन को छोड़कर और ऊपर चला जाएगा तो एंगल ऑफ डिप्रेशन में क्या अफेक्ट होगा। जैसे देखिए यहाँ पे अभी हेलीकॉप्टर है इस पॉइंट पे, और बोला कि इस पोजीशन को छोड़कर ये वर्टिकली और ऊपर चला जाता है, तो जैसे मान लीजिए यहाँ पे आ गया हेलीकॉप्टर इस पॉइंट पे, अब यहाँ से ये स्विमर को नोटिस करेगा तो ये वाला एंगल बन जाएगा। तो यहाँ से बताइए, यहाँ से ये और ऊपर गया है ना, तो ये 90 डिग्री से ऊपर जा रहा है, मतलब दूर जा रहा है, तो जैसे ही ये 90 से दूर जाएगा तो यहाँ पे एंगल क्या होता है, घटते चला जाता है। जैसे जैसे आप 90 से दूर जाइएगा यहाँ से, तो यहाँ पे जो एंगल होगा ये घटते चला जाएगा, तो ये एंगल और छोटा हो जाएगा। तो जब ये एंगल छोटा हो जाएगा तो ये वाला एंगल जो होगा ये क्या हो जाएगा, बड़ा हो जाएगा। आपको पता है ना कि अगर किसी ट्रायंगल, जैसे ए बी सी एक ट्रायंगल है और मान लीजिए यहाँ पे 90 है और ये एंगल का वैल्यू कम है, तो जब इस एंगल का वैल्यू कम है तो इस एंगल का वैल्यू ज़्यादा होगा। हमेशा आप कोई भी वैल्यू लेकर चेक कर सकते हैं। जैसे यहाँ पे है 90, ऐसे इस एंगल का वैल्यू 40 है तो इस एंगल का वैल्यू 50 हो जाएगा। मतलब अगर इस एंगल का वैल्यू छोटा है तो इस एंगल का वैल्यू बड़ा होगा। तो यहाँ पे भी इस एंगल का वैल्यू छोटा है क्योंकि ये 90 से दूर जा रहा है, तो ये छोटा है तो ये वाला एंगल का वैल्यू बड़ा होगा, मतलब बढ़ जाएगा। और यहाँ पे बन जाएगा एंगल ऑफ डिप्रेशन ये वाला। तो जब ये वाला एंगल बढ़ेगा तो ये वाला भी एंगल क्या होगा, बढ़ेगा, क्योंकि आपको पता है दोनों एंगल तो सेम ही होता है अल्टरनेट एंगल से। तो जब ये वाला एंगल बढ़ रहा है तो ये एंगल ऑफ डिप्रेशन भी बढ़ेगा। तो ये option B, angle of depression increases.